hello दोस्तों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं Techie Manthan. दोस्तों, आपने हमेशा देखा हो जब आपने वायरलेस सिक्योरिटी खोलते हैं अपने मोडम्स या राउटर्स में, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आप इसमें देखिए कि सबसे पहले जो दिया हुआ है सिक्योरिटी सिस्टम दिया हुआ है, जिसमें आप जो है वाईफाई की सिक्योरिटी करते हैं। उसमें सबसे पहले जो सिस्टम आता है वो होता है W E P. W E P में जो होता है ओपन और शेयर होता है, और इसमें जो की होती है इंक्रिप्टेड की होती है, वो जो होती है चौंसठ बिट या एक सौ अट्ठाईस बिट की होती है। और इससे बाद जो आता है W P A personal और W P A enterprises. आप इसमें फर्दर ऑप्शन खोल के देखेंगे तो इसमें आपको दिखेगा W P A only, W P A two only. तो आप इसके बाद जो नीचे देखेंगे इंक्रिप्टेड की होती है वो होती है T K I P और A E S. दोस्तों, मैं इन सभी चीज़ के बारे में आपको बताने वाला हूँ कि ये सभी चीज़ क्या होती हैं और आपकी जो वायरलेस सिक्योरिटी होती है उसमें कौन सी सेटिंग जो होती है आपकी बेहतर होती है। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो पुराने टेक्नोलॉजी में होते थे हमारे जो वाईफाई सिक्योरिटी सिस्टम होते थे कौन से होते थे, जो अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है वो कौन से हम सबसे बेहतर जो है अपने वाईफाई को प्रोटेक्ट कर सकते हैं किस सेटिंग से, और साथ में जो आने वाले में टेक्नोलॉजी होगी वो कौन सी होगी जो हमारे मॉडम से राउटर्स के लिए होगी। ये सभी चीज़ जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं WEP के बारे में। WEP का मतलब होता है वायर इक्विवेलेंट प्राइवेसी। ये जो सिस्टम इस्तेमाल किया जाता था ये किया जाता है नाइनटीन नाइंटी सेवन में। सबसे पहले जो वायरलेस सिस्टम हमारे इस्तेमाल किए जाते थे उनमें ये जो है सिक्योरिटी सिस्टम इस्तेमाल किया जाता था। जो वेब सिस्टम में एल्गोरिथम्स लगाए जाते थे इसमें लगाए जाते थे R C four cipher system, जिसे हम बोलते हैं। R C four cipher system के साथ जो मैसेज इंक्रिप्टेड जो की इस्तेमाल की जाती थी वो की जाती थी C R C. C R C का मतलब होता है साइकिल रिस्पॉन्डिंग चेक। दोस्तों, जो स्ट्रीम चिपर आर सी फोर होता था ये बहुत ही सिंपल जो सिक्योरिटी होती थी वो मेथड होता था। इसमें जो आपकी सिक्योरिटी होती थी इतनी अच्छी नहीं होती थी। इसमें जो की इस्तेमाल की जाती थी वो दो तरह इस्तेमाल की जाती थी। आर सी फोर में जो की इस्तेमाल की जाती है वो की जाती है एक चौंसठ बिट में और एक की जाती है एक सौ अट्ठाईस बिट में। चौंसठ बिट का मतलब ये होता है कि जो उसमें वेब की होती थी आपकी वो चौंसठ बिट की होगी, पर उसमें जो टेन हेक्साडेसिमल कोड्स होते थे, जो आपका एक जो कोड होता था या कहीं हम जो हेक्साडेसिमल कोड होता था वो किया जाता था फोर बिट से डिनोटेड। तो जो फोर बिट से डिनोटेड किया जाता था, जब हम फोर मल्टीप्लाई बाय टेन से करते थे वो फोर्टी बिट की की बनती थी, और साथ में जो ट्वेंटी फोर बिट की की बनती थी वो बनती थी इनिशियलाइजेशन वेक्टर। इनिशियलाइजेशन वेक्टर का मतलब ये होता था कि उसमें जो है एक एल्गोरिथम से लगाए जाते थे जो चौबीस बिट का होता था, साथ में जैसे चालीस बिट हुए उसमें प्लस चौबीस बिट इनिशियलाइजेशन वेक्टर के मिला के कंप्लीट की बनती थी। जो एक सौ अट्ठाईस बिट थी उसमें जो हेक्साडेसिमल कोड होते थे वो होते थे छब्बीस। जब हम छब्बीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमारी की बनती है तो चार बिट की, और जब हम उसे चौबीस के साथ जो है हम उसे जब प्लस करेंगे तो हमारी एक सौ अट्ठाईस बिट की वेब की बनेगी। और जो इन दोनों में यह होता था कि इनकी सिक्योरिटी इतनी बेटर नहीं होती थी दोनों की जो हमारी है, क्योंकि जो चौंसठ बिट की की होती थी उसकी की जो होती थी बहुत लॉन्ग नहीं होती थी और वो जो है जब हम मैसेज पैकेट सेंड और रिसीविंग करते थे या कोई जो थर्ड पार्टी है उसको जब पैकेट को सेंड और रिसीविंग करती है तो वो उस पैकेट की अप्रोक्सीमेटली या एल्गोरिथम्स लगा के तो उनमें क्या करती थी कि वो देखती थी कि जो पैकेट सेंड और रिसीविंग बार बार करके वो जो की होती थी रिकवर की उसकी वो उसे गेन कर लेते थे कि वो एल्गोरिथम्स या उसकी प्रोबेबिलिटी लगाकर उसमें, जैसे आप मान लीजिए कोई हमने डाटा सेंड किया और फिर रिसीविंग किया तो जितना हम डाटा सेंड और रिसीविंग करते रहेंगे उसकी जो प्रोबेबिलिटी की फाइंड करने की वो ज़्यादा हो जाएगी। जो एक सौ अट्ठाईस बिट की की होती थी उसमें भी यही सेम सिस्टम होता था और उसमें भी जो की जो फाइंड करने की होती थी डाटा पैकेट और रिसीविंग करने में फाइंड हो जाती थी। उससे बाद जो आता है कि इसमें जो ऑथेंटिकेशन कैसे होती है, ऑथेंटिकेशन इसमें दो तरह की होती है, एक होती है ओपन ऑथेंटिकेशन, एक होती है क्लोज ऑथेंटिकेशन। ओपन ऑथेंटिकेशन में ये होता है कि जो आपका नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर होता है, जैसे मान लीजिए मैं क्लाइंट हूँ और मुझे जो एस एस पॉइंट किसी से मेरे को जो I P चाहिए या उसके साथ ऑथेंटिकेशन चाहिए, तो मैं जो ओपन नेटवर्क होगा तो उसके साथ सिर्फ मुझे वन टाइम जो की भरने की जरूरत होगी। उसके बाद क्या होता है जो हमारा डाटा होता है वो इंक्रिप्टेड नहीं होता, वो जो उसमें सिक्योरिटी है बहुत ही कम होती है। एक होता है शेयर्ड नेटवर्क की। शेयर्ड नेटवर्क की में ये होता है कि आपको जो सबसे पहले मैं एक रिक्वेस्ट भेजूंगा, फिर दोबारा एस एस पॉइंट से मुझे फिर दोबारा प्लेन पे जाएगा, फिर मैं दोबारा उसमें पासवर्ड की भरूंगा और फिर मैं जो दोबारा उसे एक दोबारा ऑथेंटिकेशन भेजूंगा और फिर जो मेरे को वो है वो जो एस एस पॉइंट होगा वो चेक करेगा जो मुझे फाइल सेंडिंग हुई थी और रिसीव हुई थी वो सेम है, फिर उसके बाद मुझे ऑथेंटिकेशन मिल जाएगी। पर दोस्तों इसमें होता क्या था कि जो की होती थी वो चेंज नहीं होती थी, वो सेम की सेम रहती थी। जब हम पैकेज सेंड और रिसीविंग करते थे शेयर में भी तो वो जो है ऑथेंटिकेशन की प्रोबेबिलिटी या कहें कि जितना डाटा है पेन सेंड या रिसीविंग होगा वो की का पता जो है वो फाइंड कर लेते थे कि इसकी जो की है नेटवर्क की वो कौन सी है और आपके जो नेटवर्क सिस्टम को हैक कर लेते थे। दोस्तों क्या हुआ, इसे वीक सिक्योरिटी की वजह से जो है इसके बाद जो V P A इस्तेमाल किया गया, इसको इम्प्रूवमेंट इसलिए किया गया क्योंकि दो हज़ार एक में एक डेमोन्स्ट्रेट किया गया जिसमें जो पैकेट सेंड है रिसीविंग करके जो पब्लिक के टूल्स होते थे उनसे ये दिखाया गया कि कैसे कुछ देर बाद या कुछ मिनट या जो सिस्टम को कैसे हैक कर लिया जाता है कि आपकी जो की का कैसे हम पता लगा सकते हैं। तो उससे बाद जो है वाईफाई एलियंस ने है V P A system में इस्तेमाल किया जो दो हज़ार तीन में से सर्टिफिकेट मिला। V P A का मतलब होता है wifi protected S. Wifi protected S जो है दो हज़ार चार से सभी मॉडम के लिए इस्तेमाल में आने लगा। इसे जो सिंपली है कि जो आपके मॉडम्स होते थे उनमें सॉफ्टवेयर अपग्रेड करना शुरू कर दिया गया, या फिर जो नए मॉडम बनते थे उनमें पहले से ही जो है V P A system होता था और उनके जो चिप हार्डवेयर भी होता था वो भी उसी चीज़ पे वर्किंग करता था। जो V P A में एल्गोरिथम्स होता था वो इस्तेमाल किया जाता था T K I P. T K I P का मतलब होता है टेम्परेरी की इंटीग्रेटेड प्रोटोकॉल। और इसके साथ जो इस्तेमाल किया जाता था वो किया जाता था message integrated check. Message integrated check और T K I P का मतलब ये होता है कि जब भी भी आप ऑथेंटिकेशन करते हैं वायरलेस नेटवर्क के साथ तो वो आपको एक टेम्परेरी की प्रोवाइड करता है। जब आप कोई भी डाटा सेंड या रिसीविंग कर रहे होते हैं हर बार, तो उसकी जब आपको डाटा सेंड हो रहा होता है तो वो आपको एक टेम्परेरी की हर बार अलग देता है। जब रिसीविंग करते हैं वो मैजिक की होती है, फिर जब आप एक डाटा फिर दोबारा सेंड कर रहे होते हैं तो उसकी जो की होती है ऑथेंटिकेशन की अलग होती है। मैसेज इंटीग्रेटेड चेक का मतलब ये होता है कि जो उसमें जो डाटा पैकेज होता है वो उसे चेक करता था कि जो मैंने की भेजी है और जो मुझे रिसीविंग हो रही है वो सेम है कि नहीं। ये एक सिस्टम होता था, ये प्रॉपर एक जो है सिक्योरिटी इसकी हाई होती थी। ये जो बेटर होता था W E P technology से कुछ ज़्यादा बेटर होता था। जो W E P system में इस्तेमाल किया जाता था आर सी फोर वो यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था, पर प्लस इसमें जो एडिशन हुई थी वो जो टेम्परेरी की हुई थी कि हर बार चेंज होती रहती है, और साथ में जो है मैसेज इंटीग्रेटेड जो चेक सिस्टम है वो भी इसके बीच में इंटीग्रेट कर दिया गया। मतलब ये है कि उसमें जो हम कहें या फिर कहें प्रोटोकॉल जो है इस्तेमाल किए गए थे और एल्गोरिथम इस्तेमाल किए गए थे न्यू, उसमें मॉडिफिकेशन करके ताकि जो आपकी की होती है वाईफाई की वो कोई डिटेक्ट ना कर पाए। पर दोस्तों क्या हुआ कि ये भी जो है दो हज़ार पाँच में सिस्टम में है, इसमें भी कुछ खामियां पाई। इससे बाद जो है दो हज़ार छह में जो है V P A to आया। V P A to जो होता है उसका भी वायरलेस प्रोटेक्टेड एक्सेस होता मतलब, और इसका वर्जन मतलब समझ लिए टू वर्जन। तो क्या होता है कि इसमें और न्यू टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई, जिसे हम या कहें कि एल्गोरिथम्स इस्तेमाल किए गए। इसमें जो सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया गया वो किया गया A E S, जिसे हम बोलते हैं एडवांस एन्क्रिप्टेड स्टैंडर्ड। दोस्तों इसके साथ जो इस्तेमाल किया गया वो एक और जो मैसेज सेंडिंग का है मतलब प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया गया वो होता है जिसे हम बोलते हैं C C M P. C C M P का मतलब होता है counter mode cipher block chaining message authentication code protocol. दोस्तों इसमें भी जो है दो मेथड होते हैं, एक होता है सी टी आर मोड और एक होता है C B C MAC. C B C MAC का मतलब होता है काउंटर ब्लॉक चेनिंग और जो मैक का मतलब होता है मैसेज ऑथेंटिकेशन कोड। जो ये दोनों सिस्टम होते हैं वो ये दोनों जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो C C M P में होते हैं। और ये जो एडवांस जो मेथड होता था वो होता था ये जो आर सी फोर से और जो टी के I P होता था उसे बेटर होता था। इसमें जो आपका जो डाटा सेंड और रिसीविंग होता था बहुत हाईली सिक्योरिंग होता था और वो जो है इतनी जल्दी उसे KRACK नहीं कर पाते थे। जो वी पी टू होता था वो जो इसी A E S based technology पे होता था और इसमें साथ में जो पुराने सिस्टम भी होते थे मैसेज ऑथेंटिकेशन कोड और मैसेज इंटीग्रेटेड कोड साथ में वो भी होते थे। प्लस इसमें जो एडवांस है सी टी आर मोड और सी बी सी मोड जो है मैक सी बी सी जो मैक सिस्टम है वो भी लागू कर दिया गया। इसमें जो है और स्टेप जो इंक्रीजिंग कर दिया और उसके लोगरिथम्स होते हैं वो इनमें और एडवांस कर दिए गए ताकि जो कोई भी है इस पासवर्ड का पता ना लगा पाए जो आप इस्तेमाल करते हैं डाटा पैक सेंड में और रिसीविंग करने में। दोस्तों इनमें जो है हमेशा जो वी पी होता है और W P A जो टू होता है उसमें हमेशा दो यूज होते हैं। एक होता है W P A personal जिसे हम P S K बोलते हैं या W P A enterprise. W P A जो पर्सनल होता है वो होम यूज़ के लिए होता है और इसमें जो हम ऑथेंटिकेशन की खुद भरते हैं और साथ में जो सिस्टम इस्तेमाल करते हैं हम ऑथेंटिकेशन की के लिए वो T K I E S भी इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ में या फिर A E S भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जो A E S होता है वो बेटर सबसे मेथड होता है W P A to इस्तेमाल करने के लिए। और जो इंटरप्राइजेस होता है V P A हम जैसे इंटरप्राइजेस बोलते हैं, इसमें आपको स्पेशल जो है एडवांस सेटिंग करनी पड़ती है, रेडियस की जानकारी देनी पड़ती है, आपको बहुत ज़्यादा एडवांस सेटिंग करनी पड़ती है। पर सबसे बेटर जो होता है W P A personal होता है अपने होम यूज़ के लिए, जब आप W P A personal का इस्तेमाल करते हैं और V P A two only में इस्तेमाल करते हैं और साथ में जब आप ऑथेंटिकेशन जो टाइप होती है उसे A E S पे करते हैं तो आपकी जो सिक्योरिटी है काफ़ी बढ़ जाती है, जिससे जो है आपका जो कोई वाईफाई हैक नहीं कर सकता। कुछ भी अपने पी सी पर कर रहे हैं तो वो कोई भी है आपके सिस्टम को नहीं देख सकता कि आप उस टाइम पे क्या कर रहे हैं। पर दोस्तों दो हज़ार सोलह में एक और न्यू चीज़ आई जिसे हम बोलते हैं KRACK. KRACK का मतलब होता है कि रीइंस्टॉलेशन अटैक। ये जो है दो हज़ार सोलह में पाया गया जो V P A to को भी KRACK कर सकता था। तो इसमें क्या होता है कि जो आपकी ऑथेंटिकेशन की है उसे वो नील कर देता है या फिर सेम की जो उसे चाहिए या फिर वो अपनी मर्जी से कोई एक की भेजता है, आपको बार बार वही सेम की भेजता है, जिससे वो है आपकी जो पैकेट्स होता है उसके बीच में वो उस चीज़ पैकेट्स का पता लगा सकता है कि इन जो मेरे ऑथेंटिकेशन की, क्योंकि आप सेम की होने की वजह से वो आपके जो पैकेट्स होते हैं जो उनमें डाटा जा रहा होता है वो उसको देख सकता है कि आप क्या कर रहे हैं, आप किस चीज़ को डाटा सेंड कर रहे हैं, या फिर मान लीजिए आप पेमेंट ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो निकाल सकता है। क्योंकि इसमें जो मैसेज जो इनकोड होता है, जो मैसेज की होती है वो सेम होगी या फिर उसे नील कर देगा। वो जो स्पूफिंग होती है, स्पूफिंग से या फिर कहें कि मैक फिल्टर स्पूफिंग के हिसाब से या फिर फिल्टर के हिसाब से या कुछ सॉफ्टवेयर की सहायता से वो आपकी जो है डाटा को हैकिंग कर सकता है या आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन उसमें से निकाल कर वो उस चीज़ का गलत इस्तेमाल कर सकता है। दोस्तों जो KRACK होता है वो भी इसी तरह इस्तेमाल किया गया और जो है ये दो हज़ार सत्रह में पब्लिश कर दिया गया लोगों के लिए कि जो वो KRACK सिस्टम है कैसे जो है वो वर्किंग करता है। तो उससे बाद जो इसी करके दो हज़ार अठारह में जो है जनवरी दो हज़ार अठारह में V P A three system इस्तेमाल किया जाएगा, जो अब हमारे आने वाले मॉडम है उनमें जो है इसकी सिक्योरिटी या कहें कि जो V P A three system जो अब आएगा उसमें और एल्गोरिथम्स लगाए जाएंगे और और प्रोटोकॉल जो वो बेहतर किया जाएगा, ताकि जो आपके जो पैकेज सेंड और रिसीविंग हो रहे हैं उसमें आपकी सेफ्टी रहे कि आपकी जो की होती है नेटवर्क की का उसे कोई पता ना लगा सके। आशा करता हूँ मैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि ये नॉलेज दूसरों तक भी पहुँच सके, और साथ में आप कमेंट भी करिए कि इस वीडियो में आपको क्या नहीं पता लगा। अगर आप साथ में कोई चैनल के बारे में सुझाव देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या आप फ्यूचर में कोई वीडियो के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को हिट कर लें ताकि जो आप न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन है पा सके। अगली वीडियो में आपको फिर मिलता हूँ एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।